गाइस बोलीवड अभिनेता रितिक रोसन को इस समय इंडेश्ट्री के बड़े बड़े डारेक्टर अपनी फिल्मों में कास्ट कर रहे हैं हाली में संजलीला बंसाली ने रितिक रोसन को अपनी फिल्म इंसालला के लिए कास्ट किया है आज हम अपनी इस लिष्ट में आपको रितिक क्रोशन की अपकमिंग फिल्मों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आने वाले जिनों में सलमान, सारुप और आमिर खान की फिल्मों के रिकोर्ड को दवस्त करते दिखाई देंगे तो लिष्ट में काईज नमबर वन पर फाइटर फिल्म आती है इस फिल्म में रितिक क्रोशन और तीबी का पादुकौन पहली बड़े बरते पर अस्क्रीन सेयर करते दिखाई देंगे शिदाद अनन्द के निर्देशन में बनी फिल्म में जबरस्त एक्षन सीन्स भी होंगे लिस्ट में गाईज नमबर टू पर विक्रम वेदा रिमेक मूवी आती है ताजा रिपोर्ट्स की माने तो रितिक क्रोशन ने तमिल सुपर इट फिल्म विक्रम वेदा के हिंदी रिमेक को करने के लिए हां कर दी है इस फिल्म में रितिक क्रोशन के साल लीड रोल में सैप अली खान भी नजर आएंगे इस फिल्म में रितिक क्रोशन और दिसा फटानी की जोड़ी ओन स्क्रीन पर नजर आ सकती है इसी लिष्ट में नमबर चार पर आती है इंसालला मूवी बीदे दिनों आई रिपोर्ट्स की माने तो सलमान खान को इस मूवी से बाहर करने के बाद संजर लिला बनसाली ने आले बट के अपोजिट रितिक क्रोशन को कास्ट कर लिया है रितिक को फिल्म की स्क्रीन बेहत पसंद आई है और उन्होंने कुछ बदलाओं भी करने को का है फिल्म की सूटिंग 2022 में शुरू कर दी जाएगी गैस नमबर पाच पर क्रीस फोर मूवी आती है रितिक क्रोशन के पिता राकेश रोशन ने क्रीस फोर की स्क्रीम्ट को पूरा कर लिया है राकेश रोशन फिल्म की सूटिंग सुरू करने के लिए सही समय की तलाज कर रहे है गैज इस लिष्ट में नमबर 6 पर आती है रामायन गैज मदू मंटेना की इस बारी परकमबजट वाली फिल्म रामायन में रितिक करूसन को काश्ट के जाने की चर्चा काफी दिनों से चल रही है पहले बता गया था कि फिलिप में रितिक क्रोसन वगवान राम के किर्दार में दिखाई देंगे हलाकि ताजा रिपोर्ट्स की माने तो रितिक राम का नहीं बलकि रावान का किर्दार निभाएंगे गैस नमबर साथ पर आती है तेन नाइट मैनेजर वैब स्रीज रितिक क्रोसन जल्द डिजिनी पलस के साथ मिलकर एक दासू एब स्रीज लेकर आने वाले है यह देन नाइट मैनेजर का ओफिजियल इंडिन डिमेक होगी रितिक इस स्रीज में जोनादन पाइन की बूमे का निभाएंगे तो दोस्तों यह साथ फिल्मे आने वाली है लितिक क्रोसन की और आप पर जाते जाते इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राबर करें क्योंकि आपको इस चैनल पर हर रोज का फिल्मी अपडेट मिलता है और आगे मिलता रहेगा